नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर नेटवर्क सेट कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक तरह का ये नेटवर्क सेटिंग ही है, ठीक है। तो आप दोस्तों कैसे करके नेटवर्क को सेट कर सकते हैं, आज मैं आप लोगों को इसका तरीका बताने वाला हूँ। सिंपली आप जो है दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर से देखना, ठीक है। वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि नेटवर्क को कैसे सेट किया जाता है आपके डिवाइस के अंदर पे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को बिना देर के हुए शुरू कर लेते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। यदि आप दोस्तों ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कैसे नेटवर्क सेटिंग करना है हमें। तो सबसे पहले हमें जाना है सेटिंग के अंदर पे। उसके बाद दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पर SIM card and mobile networks, जिसमें जाके दोस्तों आप यहाँ पर नेटवर्क सेटिंग्स कर सकते हैं। तो इसको ओपन कर ले और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेटवर्क सेटिंग्स जो है आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले तो आपको जो है यहाँ पर मोबाइल डेटा का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें से आप डेटा को इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। अगर आप रोमिंग एरिया पे जाते हैं तो डेटा रोमिंग को इनेबल करके आप डेटा रोमिंग यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप अपने सिम के अंदर पे जाइए, यहाँ से दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, ऊपर में एपीएन सेटिंग आप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है आपका मोबाइल नेटवर्क का सेटिंग। और दोस्तों प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप जो दिखाई दे रहा है आपको, ये है आपका नेटवर्क सिलेक्शन, ठीक है, जिसमें से आप नेटवर्क को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हो गया प्रीफर्ड एल टी ई यानी कि फोर जी, थ्री जी या फिर टू जी, ठीक है। तो आप स्विच भी कर सकते हैं वहाँ से नेटवर्क्स को। और उसके बाद अगर आप मोबाइल नेटवर्क्स के अंदर पे जाते हैं तो यहाँ जाके दोस्तों आप मोबाइल नेटवर्क को सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑटोमेटिकली भी कर सकते हैं और ये बटन को बंद करके आप मैनुअल नेटवर्क भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैनुअल नेटवर्क पे दोस्तों आपको वही नेटवर्क शो करेगा जो आपके नेटवर्क, आपके जो आसपास पे जो है नेटवर्क अवेलेबल है वही शो करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जाके आप नेटवर्क को सेलेक्ट भी करके यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको नेटवर्क सेटिंग्स मिल जाते हैं जिसमें से आप नेटवर्क को यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों साथ ही साथ आप जो है यहाँ पर वॉल्ट को इनेबल करके यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो जाता है तो नेटवर्क सेटिंग रीसेट करने के लिए आपको जाना होगा कनेक्शन एंड शेयरिंग पर और reset WiFi mobile network and Bluetooth का ऑप्शन जो है उसमें क्लिक करना है। रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड भर देना है और उसके बाद ओके करके रीसेट करना है, ठीक है। इससे आपका नेटवर्क का प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं। तो ये सभी दोस्तों नेटवर्क सेटिंग है। तो इस तरीके से आप नेटवर्क सेटिंग्स कर सकते हैं अपने डिवाइस के अंदर पे। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thanks for watching.